नमस्कार, मैं सोनम शर्मा स्वागत करती हूँ आप सभी का Sarthak samvad के नए एपिसोड में, जहाँ हमारा आज का विषय है कि क्या पुरुष gynecologist यानी स्त्री रोग विशेषज्ञ होने चाहिए या नहीं, और जिसके लिए हमारे साथ बातचीत करने के लिए पैनलिस्ट के तौर पर जुड़े हैं पारस द्विवेदी, मौली साहू, आदेश गुप्ता और गरिमा हटकर। ये सभी लोग आज जनता का प्रतिनिधित्व करेंगे कि क्या पुरुष gynecologist यानी स्त्री रोग विशेषज्ञ होने चाहिए या नहीं। तो सबसे पहला मेरा सवाल है पारस आपसे। पारस, जब हम एक मेल gynecologist की बात करते हैं तो आपकी नज़र में एक मेल जो है gynecologist होने चाहिए या नहीं?
जैसे कि हम बात करते हैं अगर इंडिया की, तो हमें पता है India is the land of villages, तो यहाँ ज़्यादातर एरिया विलेजेस हैं, मतलब ऐसे लोग जो ज़्यादा एजुकेटेड नहीं हैं। तो क्या होता है, अगर हम विलेजेस में जाते हैं तो वहाँ की जो औरतें हैं वो उतना ज़्यादा प्रीफर नहीं करती, उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होती एक मेल gynecologist को।
हम्म।
तो मेरा मानना तो ऐसा है कि मेल gynecologist होना उतना सही नहीं है जितना फीमेल।
तो धन्यवाद पारस जी, आपका कहना है कि मेल gynecologist नहीं होने चाहिए एक तरीके से। तो आदेश जी, आपका क्या कहना है?
आ, जी, जैसा एक बात होती है कि कुछ काम होते, कुछ प्रोफेशन होते हैं जिस पे ना कोई जेंडर होना चाहिए, ना कोई धर्म होना चाहिए, ना कोई कास्ट होनी चाहिए। आ, तो डॉक्टरी एक वैसा ही काम है जिसमें कोई लिंग से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। अब मेल gynecologist ना होने के कुछ अलग कारण हों तो समझ में आता है, मगर ये बात कहना कि आ, लोग कंफर्ट नहीं है या चीज़ें नहीं हैं, तो वह मेरे हिसाब से सही नहीं होगा।
मेरा अगला सवाल मौली जी आपसे है कि एक महिला के तौर पर आपका क्या कहना है कि एक पुरुष gynecologist होने चाहिए या नहीं?
अ, जी सोनम जी, अ, मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि बीइंग एज एन फीमेल, जो फीमेल का पर्सपेक्टिव होता है या विचारधारा होती है, अ, उसके अनुसार अगर हमारे पास चॉइस है कि एक फ़ीमेल gynecologist है और वहीं एक मेल है, तो सारी फ़ीमेल्स जो हैं फ़ीमेल्स को ज़्यादा प्रेफर करेंगी क्योंकि कंफर्ट जोन की सबसे बड़ी बात आती है।
धन्यवाद मौली। अ, गरिमा जी, अ, मेरा आखिरी सवाल आपसे यह है कि इन सभी लोगों को सुनने के बाद में आप क्या कहना चाहेंगी कि एक मेल gynecologist होना चाहिए या नहीं?
एक तरीके से देखा जाए तो मेल gynecologist होना चाहिए। भारत एक ऐसी कंट्री है जहाँ इक्वालिटी का बहुत ये है कि मेल्स और फीमेल्स दोनों इक्वल है। अभी कुछ दिनों पहले डाटा भी आया था कि जहाँ पे नीट यूजीसी के बहुत सारे जो सीट्स हैं वो खाली पड़े हैं, डॉक्टर्स नहीं हैं। तो यहाँ पे मेल gynecologist अगर हो, अगर डॉक्टर्स की संख्या बढ़ बढ़नी चाहिए तो फिर होने चाहिए।
तो आ, मेरा जो अब आ, सवाल है आगे वो है मौली जी से कि मौली जी आपका कहना ऐसा है कि एक जो मेल है gynecologist अगर बनता है तो जो फीमेल है वो कंफर्ट फील नहीं कर पाती है, लेकिन गरिमा जी का कहना है कि डॉक्टर्स की तो पहले से ही कमी है, ऊपर से अगर हम इस तरीके से अगर भेदभाव अगर लिंग पर करने लगेंगे तो फिर डॉक्टर्स की बहुत ज़्यादा कमी और हो जाएगी।
अ, जी, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर अ, डॉक्टर्स की कमी हो रही है तो क्यों ना हम अ, फीमेल्स को ही प्रेरित करें कि वो और अच्छे से पढ़ाई करें या और अच्छे से अपनी
तो क्या मेल gynecologist नहीं बन सकते हैं?
अ, बन सकते हैं, लेकिन अगर अ, हम चॉइस करने की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पे अपने ओपिनियंस देने की बात कर रहे हैं, तो अगर चॉइस करना है तो मैं तो यही कहूँगी कि अ, फीमेल्स अ, बेटर हैं इस पर्सपेक्टिव में।
आदेश, गरिमा जी का कहना है, सॉरी मौली जी का कहना है ऐसा कि फीमेल्स बेटर हैं gynecologist के तौर पर, आप क्या कहना चाहेंगे?
आ, जी बात ऐसी होती है कि जो एक मेल gynecologist होता है वो भी उतनी ही पढ़ाई करता है, वह भी उतने ही मार्क्स के साथ चीज़ें ऑब्टेन करता है, अपनी सीट पाता है। तो मेरे को नहीं लगता कि एक मेल gynecologist या फीमेल gynecologist में बेहतर बेकार की बातें की जा सकती है बिना उनके बारे में जाने। और लोग जब कहते हैं कि एक औरत प्रेफर करेगी सिर्फ फीमेल gynecologist को, ये काफ़ी ज़्यादा एग्जैजरेटेड सा ओपिनियन है, क्योंकि तेईस स्टडीज़ का एक रिव्यू आता है जिसमें ये कहा जा रहा है कि 41% महिलाओं की कोई प्रेफरेंस नहीं है एक gynecologist चुनते वक्त। वहीं पे सिर्फ और सिर्फ 8% ही वुमेन है जो कहती हैं कि मैं एक वुमेन gynecologist को चुनूँगी। तो मेरे को नहीं लगता आ, कि एक मेल gynecologist नहीं होना चाहिए।
धन्यवाद आदेश। तो पारस, मौली जी का कहना है कि जो महिलाएं हैं वो gynecologist अच्छी नहीं बन सकती और आदेश जी कह रहे हैं कि नहीं वो भी बन सकते हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
बनने ना बनने की बात नहीं है, क्या है ना, एजुकेशन दोनों सेम गेन कर रहे हैं तो बनेंगे तो दोनों ही अच्छे। बट हमने जैसे हमारा टॉपिक है कि हमको क्या प्रेफर करना है, या फिर एक एज अ फीमेल जो भी है, हमारी अगर घर की कोई महिलाएं हैं तो हम क्या प्रेफर करेंगे। तो
अ, लेकिन अभी आदेश जी ने कहा सिर्फ आठ प्रतिशत ही ऐसी महिलाएं हैं जो कि कंफर्ट देखती हैं।
ओनली एट परसेंट, ठीक है ना, but what about rest ninety two percent? वो भी नहीं देख रही हैं, क्योंकि क्या है ना, उनके पास ऑप्शन नहीं है। जैसे अगर आप सिटीज़ की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे मेल फीमेल दोनों हैं, बट कई जगहों पे क्या है ना, अगर गांव पे जा रहे हैं तो वहाँ पे सिर्फ मेल अवेलेबल हैं, तो इसलिए वो मेल्स के पास जा रही हैं। बट अगर आप किसी भी पार्टिकुलर फीमेल से जाके पूछोगे ना तो वो सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस में एक फीमेल को ही रखेगी।
अ, लेकिन पारस जी, अ, मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगी, मान लीजिए अगर आपकी वाइफ है, प्रेग्नेंट है और इमरजेंसी में आपको डिलीवरी करवानी है, वहाँ पर कोई फीमेल डॉक्टर अवेलेबल नहीं है तो और सिर्फ मेल डॉक्टर है, तो आप क्या कहेंगे? उस त, उस कंडीशन में आप अपनी वाइफ के लिए क्या डिसीजन लेंगे?
अगर बात रहती इमरजेंसी की तो फिर तो हमारे पास ऑप्शन बचे नहीं, क्योंकि लाइफ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं होता है। तो इमरजेंसी में मैं एक मेल को पक्का वो करूँगा।
वही पारस की लाइफ से ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ नहीं होता है, तो यानी कि लाइफ बचाना ज़्यादा ज़रूरी है और डॉक्टर डॉक्टर होता है, उसकी लिंग नहीं होती है, तो अ, इस तरह से अगर भेदभाव करना सही है या नहीं, गरिमा जी बताइए।
सोनम जी, बात ये है कि एक सोसाइटी की स्टीरियोटाइप थिंकिंग के वजह से हम सिर्फ ये नहीं कह सकते कि मेल्स नहीं होने चाहिए gynecologist. फीमेल्स होती है, लेकिन अगर मेल्स होंगे तो ज़्यादा मतलब डॉक्टर्स की कमी नहीं होगी, वो ट्रीट करेंगे, सेम ट्रीटमेंट होगी, कोई ये कोई दिक्कतें नहीं आएंगी कि उनको ट्रीटमेंट
लेकिन गरिमा जी, ऐसे भी बहुत सारे केसेस आ जाते हैं जहां पर मेल्स ने मिसयूज़ भी कर लेते हैं वो कभी-कभी, ऐसे केसेस के लिए आप क्या कहना चाहेंगी?
एक किसी एक इंसान की वजह से हम सारे मेल्स को ज़िम्मेदार नहीं ठहरा सकते इस बात के लिए कि वो मिसयूज़ कर सकते हैं। एक की वजह से हम सभी लोगों को ब्लेम नहीं कर सकते कि हाँ सारे मेल्स ऐसे ही होते हैं।
तो इस वक्त आपने हमारे चारों पैनलिस्ट को सुना कि उनकी क्या इस विषय पर राय है। इसके बाद में हम एक विशेष राय लेंगे हमारे विषय विशेषज्ञ से, जो कि एलन मेडिकल कॉलेज से हैं, प्रोफेसर ऑफ gynecologist हैं डॉक्टर नलिनी मिश्रा, जिसके लिए हमारी संवाददाता रश्मि एस दुबे वहाँ पर मौजूद हैं। तो रश्मि जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि डॉक्टर नलिनी मिश्रा जी की इस विषय पर क्या राय है?
हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे बीच मौजूद हैं डॉक्टर नलिनी मिश्रा, जो कि खुद एक स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं। तो चलिए इनसे बात करते हैं। मैम, ये सवाल उठ रहा है क्या पुरुषों को इस क्षेत्र में आना चाहिए या ना नहीं आना चाहिए, आप इसके बारे में हमें बताइए।
देखिए, मेरा सोचना ये है कि क्यों नहीं आना चाहिए। स्त्री रोग विशेषज्ञ भी चाहे वो पुरुष हो या स्त्री हो, वे एक चिकित्सक हैं। जिस तरीके से हम कभी ये नहीं सोचते कि महिलाओं को सर्जन बनना चाहिए या नहीं, या ऑर्थोपेडिशियन बनना चाहिए या नहीं, तो हम इस तरह से ये कैसे सोच सकते हैं कि पुरुषों को स्त्री रोग विशेषज्ञ नहीं बनना चाहिए। बिल्कुल बनना चाहिए, क्योंकि अंत में तो वे एक चिकित्सक का ही कार्य कर रहे हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनके बारे में अगर वो स्त्री रोग विशेषज्ञ बनने की इच्छा रखते हैं या बनते हैं, तो उन्हें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि जब भी वो किसी महिला का एग्ज़ामिनेशन कर रहे हैं या उसका कोई प्रोसीजर कर रहे हैं, तो उस समय या तो वहाँ पर कोई नर्स हो लेडी, और या कि उस महिला का महिला की कोई महिला रिश्तेदार हो या महिला का कोई भी अन्य रिश्तेदार हो। इस प्रक्रिया का ध्यान रखने से वे भी कानूनन तरीके से भी वे सुरक्षित रहते हैं। साथ में जो महिलाएं उनके पास चेकअप के लिए या अपने इलाज के लिए जाती हैं, वो भी ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करेंगी।
मैम, कई बार ऐसा देखा गया कि जो महिलाएं होती हैं वो पुरुषों के पास जाने से थोड़ा सा घबराती हैं, तो आप इसके बारे में उन्हें क्या सलाह देना चाहेंगे कि वो जाने से पहले बिल्कुल ना सोचें, क्योंकि जो सामने वाला व्यक्ति है वो एक पुरुष ही नहीं एक डॉक्टर भी है।
हम्म। देखिए, ये तो मानसिकता है जिसे बदलना पड़ेगा और जो धीरे धीरे बदली भी जाएगी। जैसा कि आप भी जानते होंगे कि भारतवर्ष में बहुत सारी स्टेट्स ऐसी हैं, जैसे साउथ में कई जगह, बंगाल में, उड़ीसा में और कई जगहों पर जो पुरुष स्त्री रोग विशेषज्ञ हैं वो महिलाओं, महिला स्त्री रोग विशेषज्ञों के बराबर ही संख्या में हैं, कहीं-कहीं ज़्यादा भी हैं। और जो विदेश के जो देश हैं विदेश, उसमें तो gynecologist जो हैं यानी स्त्री रोग विशेषज्ञ जो हैं मेनली वो पुरुष ही होते हैं। तो कोई भी महिला जब किसी भी चिकित्सक के पास जाती है, जैसे अगर किसी नाक कान गले वाले के पास जाती है या किसी भी सर्जन के पास जाती है या किन्हीं के भी पास जाती है, तो जब वो नहीं सोचती कि वो महिला के पास जा रही है या पुरुष के पास जा रही है, तो उसे ये सोच कर जाना चाहिए कि मैं एक डॉक्टर के पास जा रही हूँ और वो जो डॉक्टर है, वो जो स्त्री रोग विशेषज्ञ है, उसने उस विषय में विशेषज्ञता हासिल की है और वो उस महिला को एक मरीज और एक इंसान के तौर से ही देखते हैं, किसी अन्य नज़र से वो उसे नहीं देखते। इसलिए उन्हें अपना एक कंफर्ट लेवल रखना चाहिए और जाना चाहिए। बाकी जो चॉइस है वो महिला के ऊपर है, लेकिन कई जगह ऐसा भी होता है कि जहाँ कोई महिला डॉक्टर ना हो, ऐसे में हमारी जो महिलाएँ हैं, बहनें, उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए कि वो दिखाने ही ना जाएँ, क्योंकि वो वहाँ पर पुरुष स्त्री रोग विशेषज्ञ है। तो इसके लिए हमें अपनी मानसिकता को ही थोड़ा सा सुधारना पड़ेगा।
जैसा कि अभी हमने डॉक्टर नलिनी मिश्रा को सुना और जिनका कहना था कि इस फील्ड में पुरुषों का आना कहीं से भी गलत नहीं है, बस ज़रूरत है उन्हें कुछ सावधानियों को रखने की। कैमरा पर्सन ऋषिका के साथ मैं Rashmi S Dubey, LNCT news.
तो अभी आपने सुना डॉक्टर नलिनी मिश्रा को कि उनकी क्या राय है। इसके बाद में यदि उस व्यक्ति से बात ना की जाए जो कि खुद एक मेल gynecologist है तो ये सही नहीं होगा। इसलिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं एलएन मेडिकल कॉलेज से डॉक्टर प्रजेश दारजी, जो कि खुद एक मेल gynecologist हैं। तो आइए उनसे उनकी राय लेते हैं कि एक मेल gynecologist के तौर पर उन्हें क्या कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो अब मैं बात करना चाहूँगी सर से कि सर आपका क्या कहना है इस विषय पर कि एक मेल gynecologist होना चाहिए या नहीं, और आप तो खुद एक gynecologist हैं तो आपको किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है?
सबसे पहले तो यही है कि जेंडर बायस जो दिमाग में रहता है कि एक मेल है और एक फीमेल, तो ये थोड़ा बहुत दिमाग में रहता है, उसके कारण थोड़ा डर सा रहता है कि पेशेंट आएगा या नहीं आएगा, कोई पेशेंट आपके साथ कंफर्टेबल होगा या नहीं। सबसे बड़ा डर यही रहता है कि पेशेंट आपके साथ दिखाना चाहता है नहीं दिखाना चाहता। जब मैं पहली बार यहाँ पे आया तो एक इंसिडेंस शेयर करना चाहता हूँ। एक पेशेंट थी, कॉपर टी रिमूवल के लिए आई थी।
तो उसने जैसे ही मेरे को देखा उसने रिफ्यूज़ कर दिया कि नहीं, मैं मेल gynecologist से रिमूव नहीं करवाऊंगी। उस टाइम मेरे सीनियर ने और जो कंसल्टेंट थे उन्होंने बहुत अच्छे से उस पेशेंट को समझाया कि मेल gynecologist के बारे में कि डॉक्टर डॉक्टर था, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, उसकी नज़र में सिर्फ शरीर एक बीमार, जो बीमारी लेकर आया है उसको ठीक करना रहता है, उसके दिमाग में महिला या पुरुष दिमाग में नहीं रहता है। इस तरह से उसको बहुत से समझाया और उस पेशेंट को कन्विंस किया और मैं एट द एंड उस पेशेंट को कॉपरेटिव रिमूवल मेरे हाथों से करवाया गया। मैं यही कहना चाहता हूँ कि मेल डॉक्टर्स को गायनी लेना चाहिए, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। पेशेंट्स अब समझने लगे हैं कि डॉक्टर मतलब सिर्फ डॉक्टर होता है, उसमें मेल फीमेल कुछ भी नहीं होता है। इवन मेल डॉक्टर्स भी चाहते हैं फीमेल को ट्रीट करना, पर जो दिमाग में रहता है हम लोग की मेल फीमेल का, उसके हम लोग ऑब्स गाइन नहीं ले पा रहे हैं मेल डॉक्टर्स। बट यही है कि आपको लें और बिना डरे प्रैक्टिस करें।
यानी कि अगर हम डॉक्टर्स की बात करी जाए तो उनको जाति या धर्म या फिर लिंग की, लिंग पर भेद करने की बजाय हमें उनको एक भगवान की तरह जैसे कि डॉक्टर्स को ट्रीट किया जाता है वैसे ही करना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर भी सफ़ेद कोट पहनकर यही करता है, वो मरीज़ों पर, मरीज़ों में भेद नहीं करता है। उसी प्रकार हमें भी वही उनके साथ करना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं सोनम शर्मा आपसे विदा लेना चाहूँगी और फिर मिलेंगे किसी Sarthak samvad के नए एपिसोड में।